हालो दोस्तो मैं निकिता वेलकम करती है अपने YouTube चैनल फितनिस पित निकिता में दोस्तो जब आप सुबे सोके उठते हो तो बहुत ही जाधा शरीर में अकड़ापण है आप फीट करते हो को उठते ही करना है आप उठके इन stretching को कीजिए आप फील करोगी आपकी body जो है वो अच्छे से खुल चुकिया open हो चुकिया और जो आप low energy feel कर रहे तो उसके बाद आप अपने आप में बहुत जादी energy को feel करोगी यानि कि आप एक energetic वाली feeling ले सकते हो तो चलिए जानते हैं वो ऐसी कौन सी stretching है जिससे करके आप अपनी body की stiffness को दूर कर सकते हो so without wasting any time let's get started लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है चैनल को चुन्दी से subscribe कर देना है पासी में दिख रहे bell icon को press करना है ताकि आपको आने वाली नई videos की notification मिलती रहे और अगर आप मुझे Instagram या Facebook पर देख रहें तो आप मुझे वहाँ पर follow कर सकते हैं तो हमारी first stretching आपको क्या करना है आपको इस तरीके से बैठ जाना है जिस तरीके से आपको उठे हो आप बैठ पे बैठ के भी इन stretches को कर सकते हो तो आप इस तरीके से बैठे हो, आपको क्या करना है, थोड़ा-थोड़ा stretch करना है, धीरे-धीरे अपनी neck को उपर लेके जाना है, सांस भरते हुए, सांस खाली करते हुए नीचे, इसको आपको कम से कम 5-10 बार इसी तरीके से करना है, सांस भरते हुए उपर, सांस खाली करते हुए नीचे इसी तरीके से 5-10 बार आपको अपनी गर्दन को राइट में ले के जाना है सांस छोड़ते हुए राइट पर दूसरी साइड और वापस इसी तरीके से यह भी जैसा मैंने का आए आपको यह भी कम से कम 5-10 बार जरूर करना है नेक्स्ट आपको क्या करना है थोड़ा साइट की तरफ चाना है सांस को खाली करते हुए जितना आप पीछे देख सकते हैं उतना पीछे देखेंगे अपनी बॉडी को स्ट्रेट रखेंगे बैक आपकी स्ट्रेट सांस भरते हुए वापस फिर से सांस को खाली करते हुए दीरे दीरे प हाथों को अपने सर के पीछे रखना है, इस तरीके से, यह मैं हलका हलका आपको warm-up बता रही हूं, इसके बाद हम कुछ stretches स्टार्ट करेंगी, अगर आप इनको भी इतना करते हो तो आपको काफी benefit मिलेगा, आपकी stiffness को दूर करने में, दीरे दीरे आपको दूसरी साइड जाना रिलाक्स, तो यह था हमारा थोड़ा सा warm-up, अब हम करते हैं stretching start, तो हमारी first stretching आपको क्या करना है, अपने हाथों को, इस तरीके से रखना है like this, अब आपको stretch करना है, पीछे की तरफ और वापस, इस तरीके से आप stretch करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, chain and relax, इसको आपको कम से कम 20 से 30 time जरूर करना है, next आपको क्या करना है, आपको अपने हाथ को side में रखना है, और धीरे धीरे side में आपको जाना है, इस तरीके से आप धीरे धीरे अपनी elbow को नीचे लेके जाएंगे and stretch, यहाँ पर हम hold करेंगे, 1, 2 and 3, वापस, इसी तरीके से हम दोसी side भी करेंगे, 1, 2, 3 and relax, इसको भी आप 30-30 दोनों side से करेंगे, या फिर एक मिनट तक continue करेंगे, जितनी बार भी आप repetition कर सके, उतना करें बढ़ते हैं, next stretch की तरफ तो आपको क्या करना है, आपको अपने पैरों को सामनी की तरफ फैला लेना है, आपको क्या करना है, अपने legs को अंदर की तरफ जो आपके पंजे हैं, उनको आपको अंदर की तरफ लाना है, back आपकी straight रहेगी, इस तरीके से आप अंदर लेकर इनको अच्छे से stretch करेंगे और यहीं पे हम 2-3 second hold करके फिर सांस को छोड़े बाहर की तरफ जाएंगे इस तरीके से इसको भी आप कम से कम 10-20 पार करेंगे Next आपको क्या करना है आपको अपने इस पैर को इसी तरीके से रखना है और दूसरे वाले पैर को उठा के आपको इस तरीके से अपने गुटने पर रखना है गुटने के ऊपर गुटना आएगा यह वाला पैर आपका side में अब आपको क्या करना है आपको धीरे धीरे अपने forehead को अपने माथे को अपने गुटने से touch करने की कोशिश करनी है आप चाहो तो अपने हाथों को धीरे धीरे आगे की तरफ ले जा सकते हो अगर आपसे नहीं जाया जारा आगे तो आप जहां तक चाहिए धीरे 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 आपको अपने forehead को अपने knee से touch करना है आप फील करोगे कि आपकी यहां की जो muscles है वो बहुत जादा stretch हो रही है तो आपको अच्छे से अपनी muscle को stretch करना है इसे आप एक side से कम से कम 20 से 30 times करेंगे इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ से भी करना है बढ़ते हैं next stretching की तरफ next आपको क्या करना है आपको इस तरीके से जैसे आपके पैर सामने की तरफ खुले हुए हैं आपको एक पैर को fold करना है इस तरीके से और दूसरे को इसके उपर से इस तरीके से आपकी एक position बन जाएगी आपका गुटने के ओपर गुटना इस तरीके से आपको करना है आपको अपने दोनों हाथ को side में रखना है और इसमें भी आपको अपने forehead को या फिर अपनी nose को अपने knee से touch करने की कोशिश करनी है अपनी back को straight करते हुए हलका हलका आप twist करेंगे दूसरी तरफ जितना हो सके stretch 1,2,3 वापस दूसरी side 1,2,3 वापस इसी तरीके से आपको दूसरी side से भी करना है और इसको कम से कम आपको 30 times perform करना है relax next आपको क्या करना है आपको अपने दोनों पैरों को सामनी की तरफ फैलाना है और हातों को पीछ में लेके जाना है जितना हो सके उतना आगे अपने आपको push करने की कोशिश कीजिए अगर आप यहां तक जा रहे हैं तो यहां तक जाईए लेकिन हर बार अपने आपको जितना हो सके आगे की तरफ push कीजिए इतना जा रहे हूं कोई बात नी इतना जाईए धीरे धीरे इस तरीके से अपने आपको आगे push कीजिए और फिर धीरे धीरे अपनी body को आगे लेके जाईए इसको भी आपको कम से कम 30 times तक जरूर करना है नेक्स्ट आपको क्या करना है पैर को सिर्फ जादा नहीं खोलना सिर्फ इतना ही खोलना है और धीरे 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 अपने पंजों तक अपने हाथों को लेके जाना है और यहीं पर हमें धीरे धीरे hold करना है धीरे धीरे आप अपने एडियों तक अपने हाथों को लेकि जाएंगे अंदर की तरफ से जिस तरीके से मैंने किया हुआ है and hold 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10 relax बढ़ते हमारी next और last exercise की तरफ जो कि हमारी बहुत ही अच्छी stretching है आपको इस तरीके से अपने पैरो को रखना है आपको क्या करना है आपको मैं एक trick बताऊंगी चो कि बहुत ही easy है आपको इस तरीके से अपने leg को fold करना है जैसे कई लोगों को क्या होता है उनकी जो toes है वो touch नहीं हो पाते इस तरीके से जैसे कई लोग यहीं तक रह जाते हैं और उनकी जो पंजे हैं वो तच नहीं हो पातें तो आपको क्या करना है इस तरीके से अपने नी को फोल्ड करना है अपनी टोस को पकड़ना है और धीरे धीरे अपनी टोस को स्ट्ट कर देना है अपने नी को स्ट्ट कर द 6, 7, 8, 9, and 10, relax, इसमें आपको 30 सेकिंड तब होल्ड करना है, तो आज की जो स्ट्रेचिंग थी, जो आपको सोते ही उठते करनी है, जैसे ही आप सो के उठके इन स्ट्रेचिस को करोगे, इन स्ट्रेचिंग को करनी के बाद आप फील करोगे कि आपकी बॉडी में जो स्टिफन ही और साथी साथ ये काफी help करेंगे आपके weight loss में, आपके fat को burn करने में, तो आज की जो वीडियो थी वो मेरी हैंई तक थी, आपको वीडियो कैसी लगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस वीडियो को like करें, share करें, उन लोगों के साथ जिनको ये problem है, ह हो सकता हो, आपको भी ही problem हो, तो जितना हो सके उतनी इनकी practice कीजिए और comment करके अपना result जरूर शेयर कीजिए, मिलती हूँ नए वीडियो मेने topic के साथ, तब तक लिए stay fit, stay healthy, bye bye झाल